Guys, welcome back in engineer Sahil का ज्ञान। आज हम बताने वाले हैं आपको मोस्ट क्वेश्चन या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ जो भी आपका RTU का एग्जाम होने जा रहा है, तो उसके लिए मैं गेस पेपर बनाया है या आप बोलो प्रीडिक्टेड पेपर, जो भी आपके 4-5 साल के पेपर है उन सबको मैंने रीड आउट किया, खुद का थोड़ा दिमाग लगा और फाइनली एक पेपर बनाया है।
CGM।
ऐसे मान लो और एक मोस्ट क्वेश्चन लगवाने वाला हूँ एनके की बुक से। अगर आपके पास एनके की बुक है कोई दिक्कत नहीं है, तब भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा तो वो क्वेश्चन आप कहीं ना कहीं लिख लेना, ठीक है, इतना सा काम कर लेना। दूसरी बात ये कि आपको वहाँ के उसके सॉल्यूशन कहाँ से मिलेंगे, तो सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे इस वाली प्लेलिस्ट में। भाई की प्लेलिस्ट है यार, तो भाई की प्लेलिस्ट पे जाने का और फटाफट से सब कुछ पढ़ लेने का, सब कुछ आपको इस प्लेलिस्ट पे मिल जाएगा फ्री ऑफ कॉस्ट, एक रुपया भी देने की जरूरत नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़िए, मजे कीजिए, ठीक है। ओके, सो करते हैं शुरू यार। और अगर आपने मेरा टारगेट पूरा नहीं किया 5K subscriber का, तो फटाफट से नीचे बटन दिख रहा है लाल, उसको दबा के 5K subscriber का टारगेट कंप्लीट कर दीजिए। कर दिया, thank you so much. और अब चलते हैं वीडियो की ओर।
तो before to start the video मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि मैं ये मोस्ट क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ, इसकी कोई गारंटी नहीं है कि आपका 60 to 70% paper आपका मैच हो जाएगा, लेकिन हाँ ऐसा है कि 30 to 40% paper तो मैच करवा ही दूंगा मैं, और आपका लक बढ़िया रहा और मेरा भी अच्छा रहा तो हो सकता है 70% पेपर अपना मैच कर जाए बाय लक। लेकिन अगर आप चाहते हो कि मैं 90% नंबर लेके आऊँ CGM में, यानी कि मेरे को सब कुछ मिल जाए CGM का, तो CGMT का सबसे बढ़िया है, मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी से जाओ चेक it out करो, क्योंकि मैंने ऐसी प्लेलिस्ट बनाई है पूरे यूट्यूब पे घूम जाना, RTU specific पहली बात तो, दूसरी बात इतने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है और जो मोस्ट चीज़ें हैं वो ही एक्सप्लेन की है, क्योंकि मुझे पता है क्या आने वाला है और क्या नहीं आने वाला है, ठीक है। मैंने एनालिसिस कर रखा है पहले ही, तो 90% के लिए CGMT की जो प्लेलिस्ट है वो ज़रूर ज़रूर चेक it out करो। और आप चलते हैं मोस्ट क्वेश्चन की ओर। तो लास्ट ईयर ये वाला क्वेश्चन आया था, बताओ कौन से पार्ट में आया था, 15 नंबर का आया था ये, ठीक है, पार्ट सी में आया था, बोलो इतना सा क्वेश्चन। तो इस बार भी ऐसे क्वेश्चन आएंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन आप ये मार्क कीजिए, रैंडम स्कैन सिस्टम क्या होता है, पूरा कंप्लीटली आप पढ़ोगे, ठीक है। समझ में नहीं आता तो प्लेलिस्ट में जाके चेक it out कर लेना, वहाँ अच्छे से समझा रखा है। दूसरा क्वेश्चन आपका ब्रेस एमएन के ऊपर न्यूमेरिकल कैसे क्या करना है, ये भी मैंने एक्सप्लेन कर रखा है। दिक्कत आए चल जाना प्लेलिस्ट में, कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ से फ्री ऑफ कॉस्ट है पहली बात तो, वहाँ से जाके आप पढ़ लेना, ठीक है। ये वाला नहीं आएगा, ये लास्ट ईयर आ गया, ओके। और नेक्स्ट चलते हैं, देखो 2-2 नंबर 3-3 नंबर वाले में ये आएंगे, तो ये सारी डेफिनेशन आप पढ़ के जाओगे छोटी छोटी। आगे बढ़ रहा हूँ मैं, फटाफट फटाफट लगवा रहा हूँ क्वेश्चंस ताकि वीडियो छोटी रहे। ये देखो आप, what is scan conversion and raster and random, ठीक है। इसमें रास्टर और रैंडम दोनों आ जाता है, यानी कि ये तो करके ही जाना 100% आएगा। स्कैन कन्वर्जन नाम से आ जाएगा, रास्टर आ जाएगा, रैंडम आ जाएगा, ठीक है, कुछ भी आ सकता है इनमें से, या दोनों का डिफरेंस भी आ सकता है। सब कुछ पढ़ा रखा है प्लेलिस्ट में, तो वहाँ से एक बार देखना ये वाली चीज़। Okay next, ओके, सो इतना ध्यान से मत पढ़ना, मतलब ऊपर से एक बार रीडिंग लगा लेना, लेकिन हाँ beam penetration and shadow mask के ऊपर थोड़ा ध्यान से समझना, बाकी ये थ्योरी आगे। ओके, क्वेश्चन नंबर 17 है, explain the method any to producing the colour display. आगे बढ़ते हैं, एक आपका क्वेश्चन नंबर 25 है जिसके अंदर आपको मिड पॉइंट सर्किल एल्गोरिथम बतानी है। हो सकता है इसके ऊपर न्यूमेरिकल भी आ जाए या इसकी एल्गोरिथम पूछ ले, तो ये भी प्लेलिस्ट में अवेलेबल है और आप चाहो तो वहाँ से भी पढ़ सकते हो इस एनके की बुक में से भी। तो मिड पॉइंट सर्किल एल्गोरिथम को याद रखना, ये भी आ सकती है या ब्रेस हैमन आ सकती है। चैप्टर 2 की ओर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे डिफाइन the translation, transformation या फिर आपका रोटेशन आ सकता है, ठीक है। ये चारों है, बहुत ईजी है, कोई टफ नहीं है, बहुत ईजी है, एक बार रीड आउट करोगे। हाँ, क्लिपिंग एल्गोरिथम इसको अच्छे से पढ़ के जाना, ठीक है। इसके अंदर एक फॉर्मूला भी बनता है, मतलब एक एल्गोरिथम है कोहेन सुथरलैंड करके, उसके ऊपर न्यूमेरिकल आ सकता है, हायर चांस है। ये वाला क्वेश्चन लास्ट ईयर आ गया था, इस बार नहीं आएगा। ओके, सो ये वाला देखना, composite transformation and inverse transformation क्या होता है। इनवर्स और कंपोजिट ट्रांसफॉर्मेशन लिख लीजिए जिनके पास एनके की बुक नहीं है। आगे बढ़ते हैं गाइस, और आंसर इनके कहाँ मिलेंगे जिनके पास एनके की बुक नहीं है, प्ले लिस्ट के अंदर है, बहुत अच्छे से डिफाइन कर रखा है, वहाँ से आप पढ़ लीजिए। ये देखिए कोहेन सुदरलैंड के ऊपर एग्जाम्पल भी दे रखा है, ये वाला आप पढ़ लेना एक बार। और ये समझ नहीं आए तो प्ले लिस्ट में बहुत ही शानदार तरीके से कोहेन सुदरलैंड को बहुत अच्छे एग्जाम्पल के थ्रू समझा रखा है, ठीक है, तो वहाँ से भी आप पढ़ सकते हो। एक ये देखिए, short notes on the window to viewport mapping, तो ये वाला क्वेश्चन भी करके जाए। इसके अंदर ये फॉर्मूले हैं छोटे मोटे, ज़्यादा टफ नहीं है। एक क्वेश्चन आता है कि डिस्क्राइब करो Cohen Sutherland line clipping algorithm को, तो डिस्क्राइब करने के लिए आपको ये रीजन कोड समझाने पड़ेंगे, ये सब बताना पड़ेगा आपको सिंपली। इसके अंदर न्यूमेरिकल नहीं है, केवल ये एक्सप्लेन करने के बारे में आया है, तो एक्सप्लेन भी आ सकता है, न्यूमेरिकल भी आ सकता है। आगे बढ़ते हैं, चैप्टर 3 में आ गया हूँ अब मैं। चैप्टर 3 के अंदर बढ़ते ही आपका बेजियर कर्व, ठीक है, ये बहुत शानदार क्वेश्चन है, ये जरूर करके जाए। एक आपका बी स्प्लाइन, इसके अंदर एक आता है प्रॉपर्टी समझाओ, ठीक है, इसकी, तो वो क्वेश्चन जरूर करके जाना, बी स्प्लाइन की प्रॉपर्टी और बेजियर कर्व का न्यूमेरिकल एंड इसकी थ्योरी, लाइक this. ये आएगा यार, मेरे को बहुत मतलब अंदर से बहुत तगड़ी फीलिंग आ रही है बेजियर कर्व की, तो ये जरूर करके जाना, ओके। और आपको प्लेलिस्ट में इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं गाइस, और प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। देखो properties of B spline curve question number 10, okay, mark कर लो।
आगे बढ़ते हैं, एक सेकेंड। ओके, जो क्वेश्चन नंबर 20 है आपका पार्ट सी का, ठीक है। Explain the depth comparison method for displaying the visible surface of given polyhedron, ठीक है, पॉलीहेड्रॉन के अंदर। तो इसके अंदर डेप्थ बफर एल्गोरिथम आती है, ऐसे जेड बफर आती है, अलग अलग आती है, ये भी एक्सप्लेन कर रखा है। तो ये वाला क्वेश्चन जरूर देख के जाना। एक आपका ये प्रोजेक्शन बहुत शानदार अल्टीमेट क्वेश्चन है। एंड इस क्वेश्चन की खासियत ये है कि दो टाइप होते हैं प्रोजेक्शन के, उन दोनों में से एक पूछ लिया जाता है और उनके सब टाइप होते हैं। तो मैंने एक ही वीडियो के अंदर पूरा प्रोजेक्शन डिफाइन कर रखा है, 9-10 मिनट की वीडियो है, वो देखोगे आप तो आपको पूरा प्रोजेक्शन समझ में आ जाएगा। और RTU specific projection समझाए, यानी कि उसके बाहर आपको कुछ भी लिख के आने की ज़रूरत नहीं है। लाइक इसे एनके में बहुत बड़ा चढ़ा के दे रखी है, तो वो सब आपको करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, चैप्टर 4 में आ गए हैं। देखो इल्यूमिनेशन क्या होता है पहले ये समझिए, उसके बाद आपको ये तीनों टाइप है ये पढ़ के जाना, इनके अलग अलग फॉर्मूले हैं, मैंने प्लेलिस्ट में बहुत ही अच्छी तरीके से बता रखा है। मैं बार बार पता है क्यों बोल रहा हूँ ये, क्योंकि जब आप प्लेलिस्ट खोल के देखोगे तो वाकई में बोलोगे यार एनके मेरी फेल हो गई, मेरी पीडीएफ, मेरे नोट्स सब फेल हो गए इस प्लेलिस्ट के आगे। इतने अच्छे से डिफाइन किए मैंने, कई वीडियो तो बहुत ही अच्छे से किए, इसलिए बोल रहा हूँ एक बार देख लेना, ठीक है। तीनों अच्छे से समझा रखा है। ओके, नेक्स्ट आपका एक इसी में एक और आता है क्वेश्चन बन के, ये रहा, यस तीनों ही है, ठीक है। इनके बारे में डिफरेंस पूछ लेंगे, अलग अलग पूछ सकते हैं। हो सकता है ऐसे बोले कि RGB to CMY conversion बताओ, या RGB to HSB बताओ मुझे, या YIQ से मेरे को RGB में कन्वर्ट करके बताओ। तो इस पर न्यूमेरिकल बन सकता है, इसकी भी मैंने बना रखी वीडियो, देख सकते हो आप। ओके, ये क्यूबिक जरूर पढ़ के जाना, RGB का अच्छा बनता है, ये बना के आओगे एग्जाम में इम्पैक्ट पड़ेगा। डायग्राम जरूर बनाए जिन जिन में डायग्राम बनता है, अच्छा इम्पैक्ट बनता है। और ये क्वेश्चन नंबर 13, ये इतना सा ही नहीं है, आगे देखो बहुत अलग अलग तरीके से ये पूछेगा, तो पूरा एक बार पढ़ के जाना इसको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको बताता हूँ, देखो नेक्स्ट आपका यस और नहीं है, अब चैप्टर 5 में आ गए अपन, ठीक है। तो पहला है रियलिज्म क्या होता है Computer Graphics, तो ये चीज़ समझिए, ठीक है। दूसरा इसके अंदर फ्रैक्टल्स क्या होते हैं वो समझिए। एक होता है आपका टाइलिंग, वो भी समझना है इसके अंदर। एक होता है आपका कर्व, ये रहा, ये भी लगाना, ठीक है। तो ये इसमें रियलिज्म में ही आते हैं ये सब, फ्रैक्टल, टाइलिंग और कर्व तीनों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, short notes on the simple recursion ray tracing without anti aliasing, ये करके जाए। देखो एंटी अलाइजिंग से मतलब नहीं है मुझे, मतलब है मुझे रे ट्रेसिंग एल्गोरिथम से। आपकी जो रे ट्रेसिंग एल्गोरिथम है ना, वो एवरी ईयर आपसे ऐसे मान लो पूछी ही पूछी जाती है और आपके टाइम भी पूछी जाएगी। देख लेना एग्जाम में रे ट्रेसिंग मिलेगी। और मेरे अकॉर्डिंग अगर जो मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ वो आपने कर लिए तो जो 30% मैंने बताया ना, 30-40% पेपर मैच हो सकता है, वो 70 to 90% paper match होने के चांस है। वो तो मैं फिर आपको पेपर आने के बाद ही बताऊंगा कितना परसेंट अपना मैच हुआ है। तो फिलहाल तो ये क्वेश्चन कीजिए और जम के तैयारी कीजिए। प्लेलिस्ट आपको पूरे ऑल टाइम मैं आपको मतलब कमेंट सेक्शन में हेल्प करता रहूँगा, आप जो भी डाउट है बताते रहना, ठीक है। ओके, ये रहा रे ट्रेसिंग एल्गोरिथम पूरा अच्छे से डिफाइन, क्या क्या स्टेप है इसके, ये डायग्राम सब कुछ दे रखा है यहाँ पे, तो ये ज़रूर करके जाएँ। ओके, तो हो गया भाई, वीडियो हो गई कंप्लीट और अपना हो गया CGMT के सारे मोस्ट क्वेश्चन मैंने बता दिए। स्टडी हार्ड, कोई दिक्कत कमेंट सेक्शन में आपको बताना है, ठीक है, कमेंट सेक्शन में बता देना। Okay, thank you.
तो मैंने मेजर क्वेश्चन सारे कवर अप कर लिए हैं। मोस्ट क्वेश्चन आपने I hope लगा लिए होंगे। अपने दोस्त के साथ जरूर शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आने वाले समय में आपकी जो भी एग्जाम होने जा रही है उन सब के मोस्ट क्वेश्चन आपको हमारी चैनल के ऊपर ओनली ऑन my channel आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो मैक्स your channel को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना, दोस्तों के साथ शेयर कर लेना। जय हिंद जय भारत, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ में।